दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों में भारत की तरफ से कई तरीके के नए इनोवेटिव और ताकतवर तरीन हथियारों को निर्माण किया जा चुका है और इन हथियारों का लगातार परीक्षण करके भारत की तरफ से ये भी साफ किया गया है कि केवल मात्र ये हथियारों को बनाया ही नहीं जा रहा है, बल्कि ये जो हथियार है ये इस्तेमाल में भी काफी बेहतर है और भारत को एक प्रॉपर रिजल्ट भी देगा। और दोस्तों, इन सभी हथियारों में अगर किसी एक हथियार को लेकर पिछले कुछ हफ्तों के अंदर सबसे अधिक चर्चा हुआ है तो वो है आकाश मिसाइल। लगातार दो बार मल्टीपल टारगेटों को आकाश मिसाइलों के द्वारा हिट किया गया और दोस्तों इस दरमियान आकाश मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर भी भारत को एक बड़ा सफलता मिला। और दोस्तों इसके बाद जहां पे आकाश मिसाइलों को लेकर काफी अधिक चर्चा हो रहा था, तो उसी दरमियान अब भारत की तरफ से आकाश मिसाइल को लेकर और एक बड़ा दाव चल दिया गया। और दोस्तों इस दाव को कहा जा रहा है आकाश NG, मतलब नेक्स्ट जनरेशन के एक ऐसे आकाश मिसाइल जो कि पहले के आकाश मिसाइलों के मुकाबले में अधिक हल्का, अधिक रफ्तार वाला मिसाइल तो होगा ही, साथ में अधिक लिथल भी है, जिससे कि केवल मात्र भारत के एयर डिफेंस कैपेबिलिटी में ही इंक्रीमेंट नहीं आएगा, बल्कि साथ ही साथ भारत के हथियारों के एक्सपोर्ट के जो संभावना है उसमें भी बढ़ोतरी आएगा। अब दोस्तों मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि हाल ही में ही भारत की तरफ से आकाश NG मिसाइलों का सफलतापूर्वक एक परीक्षण को अंजाम दिया गया है, जिसके बाद इंडिया के एयर डिफेंस कैपेबिलिटी में काफी बढ़ोतरी आएगा। और ये जो नेक्स्ट जनरेशन के आकाश मिसाइल है, इसमें पहले के आकाश मिसाइलों के मुकाबले में कई तरीके के एडवांटेज है, जो कि इसे केवल मात्र भारत के ही एयर डिफेंस सॉल्यूशन के रूप में एक अट्रैक्टिव हथियार नहीं बनाएगा, बल्कि एक्सपोर्ट मार्केट में भी एक अट्रैक्टिव हथियार बनाएगा। और दोस्तों आकाश NG Missile का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो है इसका वजन। पहले जहां पे आकाश मिसाइलों में एक पुराने रैमजेट इंजन का उपयोग किया गया था, तो वहीं पे अब इसमें नया brand new two pulse solid rocket motor का उपयोग किया गया है, जिससे कि मिसाइलों के जो वजन है ये पहले के मिसाइल के मुकाबले में करीब करीब आधा हो चुका है। मतलब पहले जहां पे 700 किलोग्राम के मिसाइल था, तो वहीं पे अब आकाश NG का वजन केवल मात्र 350 किलोग्राम है, जिससे कि इन मिसाइलों को एक ग्रेटर मोबिलिटी, फास्टर डिप्लॉयमेंट और लो ऑपरेशनल कॉस्ट मिलेगा। अब यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि आकाश मिसाइल को कई तरीके के आधुनिक खतरे को न्यूट्रलाइज करने के लिए बनाया गया है और इसके रेंज को भी इंक्रीज किया गया है और ये high speed even low flying target तक को निशाना बना सकता है। और पहले जहां पे आकाश मिसाइलों का रेंज केवल मात्र 30 किलोमीटर था, तो वहीं पे आकाश NG मिसाइलों को 50 किलोमीटर के रेंज के लिए डिजाइन तो किया गया था, लेकिन कुछ रिपोर्टों के मुताबिक अब ये 80 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को हिट करने में सक्षम है। हालांकि इसके अलावा इन मिसाइलों को अपग्रेड करने का भी स्कोप है, जिससे कि आने वाले समय में इन मिसाइलों का शायद रेंज को और बढ़ाया जा सके। और दोस्तों इतने रेंज के कारण जहां पे दुश्मन के टारगेटों को एंगेज करने के लिए आकाश NG मिसाइलों को एक बेहतरीन ऑप्शन मिलेगा, तो वहीं पे दुश्मन के एयरक्राफ्ट और मिसाइलों का पीछा भी ये लंबे समय तक कर सकेगा। और दोस्तों इन मिसाइलों के एक्सपोर्ट पोटेंशियलिटी को भी अभी से ही देखा जा रहा है, क्योंकि कुछ रिपोर्टों के मुताबिक भारत आकाश NG मिसाइलों के डेवलपमेंट के दरमियान ही कुछ देशों के साथ इन मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर चर्चा कर रहा था, जिनमें फिलीपीन और वियतनाम जैसे देश शामिल है। और ऑलरेडी आकाश वन एस मिसाइलों को अर्मेनिया को एक्सपोर्ट किया गया है, जिससे कि भारत को आकाश मिसाइलों को लेकर एक ऑलरेडी सफलता मिल चुका है। और कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि कुछ और भी देश है जो भारत से आकाश मिसाइलों को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है, जिनमें यूनाइटेड अरब अमीरात, सऊदी अरबिया और इजिप्ट जैसे देश भी शामिल है। ऐसे में दोस्तों आकाश NG और अधिक रेंज के साथ तैयार होने पर इन मिसाइलों के जो एक्सपोर्ट पोटेंशियलिटी है वो नो डाउट बढ़ेगा और कई सारे ऐसे देश है जो कि 70 से 80 किलोमीटर रेंज के सरफेस टू एयर मिसाइलों का तलाश कर रहा है और दोस्तों उन देशों के जरूरतों को भी पूरा करने के लिए अब भारत के पास अपने खुद के स्वदेशी मिसाइल होगा। और दूसरी तरफ दोस्तों आप लोगों को ये भी बता दूं कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में फिलहाल सबसे अधिक मात्रा में आकाश मिसाइलों का ही उपयोग किया जा रहा है, जिससे कि आकाश NG बनने पर भी इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में इन मिसाइलों को सबसे अधिक मात्रा में शामिल करने का संभावनाएं हैं। और स्वदेशी मिसाइल होने के कारण एक तरफ जहां पे यह सस्ता भी है तो वहीं पे इन मिसाइलों के डिप्लॉयमेंट और इन मिसाइलों के इस्तेमाल को लेकर भी भारत के सामने किसी भी तरीके का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि भारत अपने बेड़े से कई तरीके के पुराने सोवियत जमाने के मिसाइलों को रिप्लेस करना चाहता है, जिसे रिप्लेस करने में आकाश NG मिसाइलों के द्वारा काफी अधिक मदद किया जा सकेगा। वहीं पे हाल ही में आकाश NG मिसाइलों के जो सफलतापूर्वक परीक्षण है वो भारत के इन मिसाइलों को लेकर कई तरीके के चैलेंजेस को जहां पे दूर किया है, तो वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि आकाश NG मिसाइलों को इन्हीं कारणों की वजह से अभी से ही एक गेम चेंजिंग हथियार के रूप में देखा जा रहा है। दोस्तों आकाश NG मिसाइलों को लेकर फिलहाल रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ऑलरेडी इन मिसाइलों को बड़े मात्रा में खरीदने को लेकर अपने इरादे का जिक्र जहां पे किया जा चुका है, तो वहीं पे दूसरी तरफ कुछ ऐसे देश भी है जो कि आकाश NG मिसाइलों के निर्माण का ही इंतजार कर रहा था और एक बार इन मिसाइलों के प्रोडक्शन शुरू होने के बाद तुरंत उन देशों की तरफ से इन मिसाइलों को खरीदने को लेकर ऑर्डर भी प्लेस किया जा सकता है। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे आकाश NG को लेकर भारत की तरफ से तैयारी शुरू कर दिया गया है, तो वहीं पे दूसरी तरफ अदानी डिफेंस के तरफ से भी इंडियन आर्म फोर्सेस को दो अलग अलग टाइप के मिसाइलों को सौंपने को लेकर अपना तैयारी शुरू कर लिया गया। बेसिकली दोस्तों इन दो अलग अलग टाइप के हथियारों में सबसे पहला आता है गेम चेंजिंग अनमैन एरियल व्हीकलों से लॉन्च किए जाने वाले हथियार और दूसरा है very short range air defence system. और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही अदानी डिफेंस के तरफ से इंडियन आर्मी को ये दो हथियार सौंपा जाएगा। फिलहाल मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इन दोनों हथियारों में जो पहला हथियार है उसका डिलीवरी मई महीने में ही किया जाना है, जो कि unmanned aerial vehicle launch precision guided munition है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ऑलरेडी लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन के अंतर्गत इन हथियारों को खरीदने को लेकर आर्मी की तरफ से एक ऑर्डर प्लेस किया गया था और इन हथियारों का जो डेवलपमेंट है वो अदानी डिफेंस और डीआरडीओ के तरफ से ज्वाइंटली किया गया है। और दोस्तों ये जो हथियार है इसे अभी से ही एक गेम चेंजिंग हथियार के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि ये इंडिया के जो एरियल वॉरफेयर है उसे काफी इंक्रीज करेगा। और दोस्तों रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये जो हथियार है ये भारत के अनमैन एरियल व्हीकलों के लेके एक अल्टीमेट वर्सिलिटी देगा, क्योंकि ये जो हथियार है ये काफी हल्के वजन का है और इवन लाइट वेट क्वाडकॉप्टर के द्वारा भी इसे कैरी किया जा सकेगा। ऊपर से दोस्तों ये काफी प्रिसीजन स्ट्राइक कैपेबिलिटी के साथ है, मतलब पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ दुश्मन के टारगेटों को ये हवा से ही न्यूट्रलाइज कर सकेगा। और दोस्तों ये जो unmanned aerial vehicle launch precision guided munition है इसे असल में जैम फ्री हथियार के रूप में बनाया गया है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि इसे जैम करना लगभग लगभग नामुमकिन है और दुश्मनों के ऊपर अगर एक बार यह हथियार दाग दिया जाता है तो दुश्मनों के लिए बच पाना लगभग लगभग इम्पॉसिबल है।
और दोस्तों अदानी डिफेंस के तरफ से जो दूसरा हथियार का डिलीवरी किया जाना है वो है very short range air defence system. और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो हथियार है इसे भी डीआरडीओ के तरफ से एयर डिफेंस कैपेबिलिटी को एनहेंस करने के लिए डेवलप किया गया है और अदानी डिफेंस को इसे निर्माण करने को लेकर अनुमति दिया गया था। और रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले कुछ ही समय के अंदर इन हथियारों को भी अदानी डिफेंस के द्वारा इंडियन आर्मी को सौंप दिया जाएगा। दोस्तों ये जो very short range air defence system है ये असल में एक तरीके के man portable surface to air missile है, जिसे कि डीआरडीओ के रिसर्च सेंटर इमारत के तरफ से डिजाइन और डेवलप किया गया है। Very short range air defence system को लेकर हाल ही में ही कुछ टेस्ट को अंजाम दिया गया था और दोस्तों इस टेस्ट के बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये जो सिस्टम है ये आर्म फोर्सेस के बेड़े में शामिल होने के लिए एक तरीके से तैयार भी है। डीआरडीओ के द्वारा man portable air defence systems के रूप में इसे काफी कटिंग एज टेक्नोलॉजी से लैस किया गया है, जिससे कि ये जो सिस्टम है ये इंडियन आर्मी को एक minimise reaction control system provide करेगा और इसमें कई तरीके के आधुनिक एवियोनिक्स को भी इंटीग्रेट किया गया है, जो कि इन सिस्टमों के रिलायबिलिटी को भी प्रूव करता है और ऑलरेडी टेस्टिंग के दरमियान इसके रिलायबिलिटी को जांचा जा चुका है। इवन दोस्तों very short range air defence system में भारत के द्वारा डुअल थ्रस्ट सॉलिड मोटर का उपयोग किया गया है और ये जो मिसाइल है इसे स्पेशली इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि ये लो ऑल्टीट्यूड में उड़ान भरने वाले एरियल थ्रेट को एंगेज कर सके और शॉर्ट रेंज में भारत को एक एरियल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सके। और इसे एक ऐसे ऑप्टिमाइज डिजाइन के तहत बनाया गया है कि इसे ट्रूप्स के द्वारा भी बैटलफील्ड में कैरी किया जा सकेगा और कंधे पे रख के फायर किया जा सकेगा, तो वहीं पे इसका इस्तेमाल मूविंग व्हीकलों के ऊपर भी किया जा सकेगा और दूसरे तरीके से भी इसका उपयोग एयर डिफेंस के लिए किया जा सकेगा। फिलहाल आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के द्वारा shoulder fire surface to air missile के रूप में जितने भी मिसाइलों का उपयोग किया जाता है वो आइदर अमेरिका से इंपोर्ट किया जाता है, मतलब आइदर वो स्ट्रिंगर मिसाइल है या फिर रशिया से इंपोर्ट किए जाने वाले इग्ला एस सीरीज के मिसाइल है। इवन हाल ही में ही इग्ला एस सीरीज के कुछ मिसाइलों को भारत में ही निर्माण करके इंडियन आर्म फोर्सेस को सौंपा जा रहा है, जो कि एक तरीके से भारत को थोड़ा बहुत तो इंडिपेंडेंट कर रहा है, लेकिन फिर भी shoulder fire surface to air missile के रूप में जिन मिसाइलों का इस्तेमाल भारत कर रहा है उसे लेके भारत संपूर्ण रूप से विदेशी कंपनियों के ऊपर ही निर्भरशील है। लेकिन ये जो very short range air defence system है इसके डेवलपमेंट के बाद भारत अपने आप को एटलीस्ट इस मिसाइल के मामले में आत्मनिर्भर कर लेगा। हालांकि वहीं पे अगर देखा जाए तो भारत अपने आप को ऑलरेडी कई सारे मिसाइलों के मामले में अपने आप को आत्मनिर्भर कर चुका है और मिसाइल एक ऐसा सेक्टर है जो कि काफी तेज रफ्तार में आत्मनिर्भरता के तहत आगे बढ़ रहा है और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक आने वाले कुछ सालों के अंदर भारत अपने आप को मिसाइलों के मामले में एटलीस्ट संपूर्ण रूप से मतलब सौ प्रतिशत आत्मनिर्भर करेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए आकाश NG मिसाइलों का निर्माण किया गया है ये कौन कौन से देश की तरफ से खरीदा जा सकता है? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस video को यही पे करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक video में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।